हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे आप सभी दोस्तों? सेकेंड ईयर में Foundation course के अंतर्गत हिंदी कंपलसरी है ना, हिंदी भाषा एवं संस्कृति का सेशन हम कंटिन्यू कर रहे हैं। और चूंकि प्रारंभ में फिर से देखिए प्रत्येक सेशन में मेरा बताना मेरा कर्तव्य है, मेरी ड्यूटी है, अन्यथा कहीं आप इस सेशन को ना उस वे में ना लेके चले जाएं जहां पर हमारी डिटेल क्लासेस होती है। ये जो सेशन मैं आपका ले रहा हूं Foundation course के अंतर्गत, ये मैं आपके एग्जाम को देखते हुए, आपके एग्जाम को दृष्टि में रखते हुए मात्र एमसीक्यू फॉर्मेट में ही क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं, जिसमें मैं आपको कहानी, निबंध या किसी प्रकार का कोई डिस्कशन यहाँ नहीं होता है। डायरेक्टली मैं आपको एमसीक्यू जो क्वेश्चन है, वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न है पाठ से संबंधित, जैसे कि गिल्लू है ना, गिल्लू जो कि महादेवी वर्मा के द्वारा रचित पाठ है, है ना, एक कहानी है, तो इस कहानी से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकते हैं उन प्रश्नों पर ही डायरेक्टली हम डिस्कस करेंगे, अर्थात कि इस कहानी को हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे, छोड़ देंगे। और अगर हम बात करेंगे डिटेल क्लासेस में क्या होता है, देखिए ये क्लासेस तो आपकी शॉर्ट क्लासेस हो गई, मात्र वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर वाली कोई क्लासेस हो गई है ना। एमसीक्यू मैंने स्पष्ट लिख भी रखा है कि एमसीक्यू Question Answers, ठीक है ना। इसके अलावा तो फिर डिटेल क्लासेस क्या होती है, तो दोस्तों डिटेल क्लासेस में हम क्या करते हैं ना कि जैसे ये कहानी है, कहानी को पूरे अच्छे से समझेंगे, उसके बाद में महादेवी, जैसे महादेवी वर्मा लेखक है, लेखक के का परिचय भी हम पूरा देखते हैं, है ना। तो कहानी, उसके बाद लेखक, और हो सकता है उस कहानी से संबंधित कुछ शब्दावलियां भी हमको मिल जाती है, उन शब्दावलियों पर भी डिस्कस करते हैं और उसके अंत में जाकर के हम जो है महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों पर डिस्कशन करते हैं। ये होती है डिटेल क्लासेस जो कि लगभग एक घंटे के समथिंग चलती है। जैसे कि यही क्लास मान लीजिए, तो इसी क्लास पर जो है ना गिल्लू जो कहानी है, छोटी सी कहानी है, तो इस पर ही कम से कम एक घंटे का सेशन होता अगर हम डिटेल क्लासेस में लेते तो। वहीं ये सेशन आपका मात्र पंद्रह मिनट में फ्री हो रहा है, समझ पा रहे हैं ना। तो दोस्तों अभी एग्जाम को देखते हुए मैं आपके Foundation course के चारों सब्जेक्ट को, हिंदी, इंग्लिश, उद्यमिता विकास और महिला सशक्तिकरण, इन चारों सब्जेक्टों पर मैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर में लेकर के आ रहा हूं। और एग्जाम में भी चूंकि आपसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर ही पूछे जाते हैं, तो ये एक कंप्लीट सीरीज में आपको ला करके दे रहा हूं आपके एग्जाम से पहले। तो उम्मीद करता हूं कि कोई भी स्टूडेंट ना इसको स्किप ना करे यार, है ना, कोई भी स्किप ना करे। बहुत महत्वपूर्ण सेशन है आप लोगों के लिए। मान लीजिए अगर अभी तक आपने इनको नहीं भी पढ़ा ना, हिंदी नहीं पढ़ पाए, इंग्लिश नहीं पढ़ पाए, या जो भी आपके फाउंडेशन के दो और सब्जेक्ट नहीं पढ़ पाए ना किसी को भी, तो भी आपको टेंशन नहीं है। जो सीरीज मैंने स्टार्ट की है ना, इस सीरीज को अच्छे से फॉलो कर लीजिए, आपका काम हंड्रेड परसेंट बन जाएगा, हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं अपना आज का सेशन, आज का महत्वपूर्ण सेशन है ना। और मैंने जो है ना ये थोड़ा सा जो पार्ट में ऊपर नीचे हो चुका है ना, इसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि चूंकि एक गिल्लू ये वाली कहानी और एक है दोपहर का भोजन नामक एक पार्ट और था, उन दोनों को मर्ज करके मैं एक थर्ड लेक्चर नाम थर्ड लेक्चर नंबर थर्ड के नाम से मैं पहले अपलोड कर चुका था।
लेकिन साउंड के कारण, साउंड में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, उस कारण से उसको वहां से यूट्यूब से डिलीट करना पड़ा। तो मैं अब जो है दोपहर का भोजन में आपको कल डिस्कस करवा चुका हूं और गिल्लू है ना, महादेवी वर्मा द्वारा रचित जो एक कविता है, इसको मैं आज डिस्कस करवा रहा हूं। तो इसमें जो भी क्वेश्चन आंसर होंगे वो इसके बाद में हमारा वापस से एक क्रम वापस बन जाएगा। क्लियर है? चलिए शुरू करते हैं, शुरू करते हैं आज का सेशन। हाँ, डिटेल क्लासेस अगर आप पढ़ना चाहते हैं, नए स्टूडेंट है, नहीं पता आप लोगों को, तो डिटेल क्लासेस के लिए हमारी सभी प्लेलिस्ट बना दी गई है, सभी सब्जेक्ट की अलग अलग प्लेलिस्ट बना दी गई है। आगे लिख भी दिया गया है BA first year, BA second year, BA third year, है ना, और कौन सा सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट का नाम लिख दिया गया। अलग अलग सब प्लेलिस्ट चैनल में जाइएगा, प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाओगे ना तो आपको सभी सब्जेक्ट वहां देखने को मिल जाएंगे, सब एकदम प्योरिटी के साथ में, और विस्तार पूर्वक क्लासेस आपको देखने को मिलेगी। संभवतः शॉर्ट क्लासेस मात्र आपकी फाउंडेशन में सेकंड ईयर में ही हो रही है, इसके अलावा हमने कोई शॉर्ट क्लासेस अभी तक नहीं ली है। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन दोस्तों। गिल्लू है ना, गिल्लू किसने लिखी है? गिल्लू किसने लिखी है, मतलब इसके लेखक कौन है? महादेवी वर्मा, सत्यजीत रे या पूरन सिंह या विद्यापति। राइट ऑप्शन आप सभी अच्छे से जानते हैं दोस्तों, राइट ऑप्शन इसका आज बहुत अच्छे से जानते हैं क्योंकि गिल्लू एक महादेवी वर्मा द्वारा लिखित है ना, लिखित एक कहानी है। महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा कवित्री है, किसकी कवित्री है ये पूछा गया है। चार ऑप्शन दिए, अफ्रीकी, अफ्रीकी है, अमेरिकन है, या फिर भारतीय है, या श्रीलंकाई है। तो ये भी एकदम आसान क्वेश्चन है ना, नाम से भी आप पता कर सकते हैं कौन सा कवि कहाँ का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिल्लू एक इंसान और एक इंसान और एक इंसान और के बीच सच्ची दोस्ती के बारे में है। गिल्लू जो एक कहानी है, ये कहानी इंसान और क्वेश्चन मार्क, मतलब इंसान और किसके बीच की एक कहानी, इंसान और जानवर के बीच की एक कहानी है, एक सच्ची दोस्ती की कहानी है, या फिर इंसान और एलियन के बीच की कहानी है, या सूक्ष्म जीवों, इंसान और सूक्ष्म जीवों के दोस्ती की कहानी, या भूत की कहानी है ना। तो इसमें दोस्तों अगर आपने कहानी को पढ़ा होता तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं थी, क्वेश्चन पढ़ोगे आंसर को टिक मारोगे डायरेक्टली, है ना। क्योंकि गिल्लू यहां पर एक गिलहरी का नाम है, वो गिलहरी क्या है दोस्तों, जानवर है, ठीक है ना। तो इंसान जो है, गिल्लू जो कहानी है ये इंसान और जानवर के बीच में एक सच्ची दोस्ती की एक कहानी है। क्लियर है, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सभी ने कथावाचक से कहा कि गिलहरी नहीं जाएगी। सभी ने, सभी ने कथावाचक से कहा, कथावाचक से कहा कि गिलहरी नहीं जाएगी, कौवे द्वारा इतनी बुरी तरह से हमला किए जाने के बाद में, मतलब इसका यह हुआ कि गिलहरी जो है ना, जब जिंदा नहीं बच पाएगी, गिलहरी नहीं जाएगी, क्या नहीं जाएगी, यही आपसे लोगों से यहां पर पूछा गया है, है ना। किसने कहा, लोगों ने कहा, कथावाचक से कहा, कथावाचक से कहा, और कहा कि कौवे ने गिलहरी पर इतनी बुरी तरह से हमला किया है कि अब गिलहरी क्या नहीं हो पाएगी, ध्यान दीजिए, चाल नहीं, चाल मतलब कि चल नहीं पाएगी, खा नहीं पाएगी, जी नहीं पाएगी या सो नहीं पाएगी।
क्या नहीं होगा? तो दोस्तों इसका ऑप्शन सा करेक्ट हो जाएगा। गिलहरी पर कौवों ने इतनी बुरी तरह से हमला किया था कि सब लोगों को लगा था कि अब गिलहरी जिंदा नहीं रह पाएगी, मर जाएगी, ठीक है ना, इसलिए ऑप्शन इसका सा करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, अगला अगला प्रश्न है, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप एग्जाम के लिए, याद रखिएगा, को एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा। आसान क्वेश्चन जरूर है, लेकिन यही आसान क्वेश्चन जो है ना, इनके आंसर आपको एग्जाम में देखने को भी नहीं मिलते, तो बहुत ज्यादा आसान समझ के भी ना इनको इग्नोर मत कीजिएगा, क्योंकि जो दिखता बहुत आसान है ना, वास्तविक रूप से डिफिकल्ट उतना ही ज्यादा होता है, है ना। तो जब कथाकार, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कथाकार लिखने भेंट गया, जब कथाकार लिखने भेटा तो गिल्लू क्या पकड़ना चाहता था? गिल्लू क्या पकड़ना चाहता था? ध्यान, पेन, पेपर या बॉल? बाल, माफ कीजिएगा, बाल। कथाकार के, कथाकार चूंकि कौन है, एक महिला थी, है ना, महादेवी वर्मा, ठीक है ना। तो जब महादेवी वर्मा कथा लिखने भेटी थी, लिख रही थी, उस समय में गिल्लू आए, मतलब गिलहरी आती है उनके पास में, गिलहरी आकर के वो जो हरकतें कर रही थी उससे वो क्या चाहती थी? वो चाहती थी कि कथाकार का ध्यान आकर्षित करे, उसकी ओर आकर्षित हो, है ना, इसके लिए वो कुछ हरकतें कर रही थी, वो खेल रही थी उनकी गोद में। क्लियर है? तो इसलिए इसका ऑप्शन जो है ना आ करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन आ करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? अगला प्रश्न है, गिल्लू का लोकप्रिय भोजन क्या था? गिल्लू का सबसे अच्छा, मतलब खाने में उसको क्या अच्छा लगता था, लोकप्रिय भोजन क्या था? चावल, ब्रेड, काजू या गाजर? क्या था दोस्तों? तो उसका पिंजरा, गिल्लू का पिंजरा हमेशा, जो लेखक है ना, वो हमेशा ही काजू से भरा रखती थी, क्योंकि गिल्लू को काजू खाना बहुत पसंद था, गिल्लू को काजू खाना बहुत पसंद था, इसलिए ऑप्शन सा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिल्लू एक क्वेश्चन मार्क किसका नाम था? मैंने अभी बताया गिलहरी का नाम था, है ना। कुत्ता, बिल्ली, गिलहरी या बंदर, गिलहरी का नाम था, है ना, कुछ बताने की आवश्यकता ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा क्वेश्चन मार्क काव्य पाठशाला की प्रमुख कवयित्री थी। छायावादी स्कूल की, रिवोल्यूशनरी स्कूल की, या फिर या फिर भक्ति स्कूल, या इनमें से कोई नहीं? बताइए कौन से स्कूल की, अर्थात कि कौन से काव्य की पाठशाला की प्रमुख कवयित्री थी? तो दोस्तों यहां पर राइट ऑप्शन होगा आ, राइट ऑप्शन हो जाएगा छायावादी काव्य स्कूल पाठशाला की प्रमुख कवयित्री हुआ करती थी महादेवी वर्मा। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ है, अगला क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? 1907, 1905, 1967 या उन्नीस सौ सत्तासी में? इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन द 1987 में, ठीक है ना। 1987 में महादेवी वर्मा की मृत्यु हो चुकी थी। अगला प्रश्न है, अपवाद शब्द का विलोम क्या है? अपवाद शब्द का विलोम क्या? अब ये अपवाद शब्द का विलोम क्यों पूछ लिया गया? ये तो ग्रामर वाला पार्ट है। अपवाद शब्द जो है ना, इस कहानी का एक प्रमुख शब्द भी कहा जा सकता है।
इसका जिक्र किया गया है, इसीलिए अपवाद शब्द का यहां विलोम पूछेगा। अपवाद का विलोम क्या है, उसका उल्टा क्या है? अपवाद अलग होना, प्रतिभाशाली होना, साधारण होना या विशेष होना। तो यहां पर साधारण जो है ना, साधारण जो साधारण होना मतलब कि अपवाद शब्द का, अपवाद का विलोम शब्द है। क्लियर है? नेक्स्ट प्रश्न है, गिलहरियों का जीवन काल कितना होता है? गिलहरियों का जीवन काल कितना होता है? तो गिलहरियों का जीवन काल एक साल का होता है, चार साल होता है, दो साल या दो हफ्ते का होता है। तो गिलहरियों का जीवन काल जो होता है दोस्तों वो दो साल का होता है, दो साल का ही उनका जीवन काल रहता है गिलहरियों का। ठीक है ना। अगला प्रश्न है, गिल्लू के मरने पर क्या छीन लिया गया? गिल्लू के मरने पर क्या छीन लिया गया? जब गिल्लू मर गया तो क्या छीन लिया गया? गिल्लू के मरने पर काजू छीन लिए गए, फूल के बर्तन छीन लिए गए, झूला या बिस्तर। तो गिल्लू के मरने पर चूंकि उसको कवियत्री ने जो है ना एक झूले में उसका घर बना रखा था गिल्लू का, उसको हटा दिया गया फिर गिल्लू के मरने के बाद। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तेरह है, अपनी आखिरी रात को गिल्लू अपने झूले से नीचे क्वेश्चन मार्क आ गया। नीचे से कहां पर आ गया? ऑप्शन दिए गए हैं, बगीचे में आ गया या कथावाचक के बिस्तर पर आ गया या फिर प्रस्थान कर गया, अपने झूले से नीचे उतर करके चला भाग गया, या उद्घाटन, उद्घाटन कुछ भी तो <laughs> कुछ भी तो है ना, ऐसे ऑप्शन नहीं आएंगे वैसे एग्जाम में, ठीक है ना। तो कहां चला गया था? तो दोस्तों आखिरी रात को जब गिल्लू को लगा, महसूस हुआ कि अब वो नहीं बच पाएगा, है ना, या नहीं बच पाएगी, तो आखिरी रात को जो है वो कथावाचक के बिस्तर में आ जाता है, कथावाचक के बिस्तर में आ जाता है, ठीक है ना। ऑप्शन बा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। अगला प्रश्न है, कथावाचक के कारण गिल्लू बहुत दुखी हुआ। कथावाचक के कारण गिल्लू बहुत दुखी हुआ। कब हुआ गिल्लू बहुत दुखी? उपस्थिति के कारण, कथावाचक के कारण, या कथावाचक या डोडोट होना चाहिए था बेसिकली, है ना। तो कथावाचक की उपस्थिति के कारण गिल्लू बहुत दुखी हुआ, या कथावाचक की अनुपस्थिति के कारण बहुत दुखी हुआ, या कथावाचक की बीमारी के कारण, या कथावाचक ने उसको डांट दिया था इसलिए बहुत दुखी हुआ था। तो गिल्लू जो है ना कथावाचक की अनुपस्थिति के कारण जो है बहुत दुखी हुआ था। और कथावाचक अनुपस्थित क्यों थे घर से? क्योंकि वो कथावाचक बीमार हो गए थे, हॉस्पिटल में एडमिट थे, इस कारण से जो है वो उपस्थित नहीं रह पाए, जिससे गिल्लू बहुत सैड रहने लगा था। यहाँ तक कि उसके झूले में ऐसा उसके जो घर में जो बादाम रखी गई थी कवित्री, उनको भी उसने नहीं खाया था। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, महादेवी वर्मा निम्नलिखित में से किस पुरस्कार की प्राप्त करता थी? मतलब महादेवी वर्मा को कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ था, मिला था? भारत भारती का, या मंगला प्रसाद पुरस्कार मिला था, या पद्म भूषण मिला था, या फिर ये सभी मिले थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों इनको ये सारे पुरस्कार अर्थात भारत भारती, पद्म भूषण और मंगला प्रसाद जो है प्रसाद, ये सभी पुरस्कार जो है इनको प्राप्त थे महादेवी वर्मा को। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा क्वेश्चन मार्क अकादमी की निर्वाचित फेलो थी, कौन सी अकादमी की निर्वाचित फेलो थी? साहित्य अकादमी की, संगीत नाटक की, या फिर कला की, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका दोस्तों ऑप्शन ए करेक्ट होगा, महादेवी वर्मा साहित्य अकादमी की एक निर्वाचित फेलो हुआ करती थी, निर्वाचित फेलो थी। क्लियर? नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह है, लेखक कौवे के खेलने की तुलना किस खेल से करता है? लेखक कौवे के खेलने की तुलना किस खेल से करता है? काटने और उड़ने के लिए, छिपने के लिए, या दोनों, या कोई नहीं? दोनों मतलब कि आ और बा दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका ऑप्शन बा करेक्ट हो जाएगा, कौवे के खेलने की तुलना जो है या कवि जो है ना छिपने के खेल से करता है। अगला क्वेश्चन है, उसने क्या देखा जो अद्भुत था? उसने क्या देखा जो अद्भुत था? एक नन्हा शरीर गिलहरी। उसने क्या देखा मतलब समझ लेना, कथावाचक मतलब कि कवित्री, कवित्री ने कौवे के द्वारा हमला कर रहे एक छोटा सा गिलहरी के बच्चों को देखा था जो अद्भुत था, जो अद्भुत था। एक नन्हा शरीर गिलहरी, या फिर दौड़ने में एक छोटा बच्चा गिलहरी दौड़ता हुआ दौड़ने में, है ना, या फिर दौड़ता हुआ एक छोटा बच्चा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन जो है ए करेक्ट हो जाएगा, एक गिलहरी का एक नन्हा सा बच्चा उन्होंने देखा। क्लियर है? इस प्रकार से ये 18 क्वेश्चन मात्र इस पार्ट से संबंधित थे जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण थे। इससे बाहर कुछ भी क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे आप लोगों से। इन क्वेश्चनों का अच्छे से रिवीजन एक बार और लगा लीजिए, एग्जाम में जाने से पहले एक बार और अच्छे से एग्जाम क्वेश्चन में इसका जो है रिवीजन लगा लीजिएगा, आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। और सभी की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, सभी की सभी पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो नहीं मिले उसके लिए दोस्तों मैंने आप लोगों को सुविधा दे रखी है, व्हाट्सएप मैसेज और जो है टेलीग्राम पर भी मैं आपको सभी प्रकार की लिंक प्रोवाइड करता हूँ। व्हाट्सएप पर भी आपको जो है ग्रुप बना दिए गए हैं, वहां पर भी आपको सभी क्लासेस की लिंक प्रोवाइड करता रहता हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट जो सेशन होगा हमारा वो होगा मध्य प्रदेश की लोक कलाओं पर, और मध्य प्रदेश की लोक कलाओं पर भी हम जो है महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तरों पर भी डिस्कस करेंगे। क्लियर दोस्तों? व्हाट्सएप नंबर जिसके पास नहीं है वो यहां से ले सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप नंबर यहां से ले सकते हैं। वीडियो को पोस्ट करके आराम से इनको कॉपी कर ले। हाँ हाँ मैं साइड में हो रहा हूँ, है ना। तो नंबर दोस्तों यहां से ले सकते हैं। टेलीग्राम पर ग्रुप है LODHAJI CLASSES नाम से, टेलीग्राम पर LODHAJI CLASSES नाम से ग्रुप है। इस ग्रुप या टेलीग्राम पर आप LODHAJI CLASSES डालेंगे तो डायरेक्टली जो है इस ग्रुप पर पहुंच जाएंगे, जिसको आप ज्वाइन कर लेंगे तो सभी लिंक आपको यहाँ मिल जाएगी। इसके अलावा व्हाट्सएप पर भी आपको सभी प्रकार की लिंक प्रोवाइड हो जाती है। इन सबसे बेहतर काम ये है कि डिस्क्रिप्शन में जो है ना हमने सभी ग्रुपों की लिंक डाल रखी है, जहां से आप आसानी से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक भी डाल रखी है और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगी, और आवश्यक जितने भी सेशन हैं उनकी भी लिंक का जो है आपको नीचे देखने को मिल जाएगी।
ओके दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप सभी का धन्यवाद। Thank you, thank you so much.